आखिरकार कक्षा दसवीं हिंदी कोर्स आ का cbse बोर्ड का सिलेबस आ चुका है। नमस्कार, मैं डॉक्टर अजीत भारती आज फिर आपके लिए हिंदी विषय के अंतर्गत cbse बोर्ड कक्षा 10 विषय हिंदी कोर्स आ सत्र 2024-25। देखो, cbse बोर्ड में कक्षा 10वीं में हिंदी के दो कोर्स चलते हैं, एक कोर्स आ चलता है, एक कोर्स बा चलता है। तो हम आज अभी आपके लिए कोर्स आ के बारे में बताएंगे कि कौन-कौन सी पुस्तकें चलती हैं और कौन से पाठ हटा दिए गए, कौन से जोड़े गए, सब विस्तार से जानेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। तो देखो, कक्षा दसवीं, कक्षा 10 विषय हिंदी कोर्स आ पुस्तकें, तो cbse बोर्ड में ncert की पुस्तकें चलती हैं। तो अब कौन-कौन सी पुस्तक चलती है? क्षितिज भाग 2, कक्षा 10वीं में क्षितिज भाग 2 कहलाती है और नौवें भाग 1 कहलाती है। फिर दूसरी आपकी रहेगी कृतिका भाग 2, तीसरी रहेगी आपकी व्याकरण हिंदी आ। ध्यान रखना, जब भी आप मार्केट में जाएं, जब भी पुस्तक अगर व्याकरण की खरीदे तो आप उसको बताओगे कि व्याकरण हिंदी कोर्स ए आ की देना है। और जब पुस्तक की बात आएगी तो क्षितिज और कृतिका, तो क्षितिज मेन पुस्तक, कृतिका उसकी सहायक पुस्तक है। तो फिर अब बढ़ते हैं आगे। फिर इसमें आपका दिया हुआ है क्या, ये कुछ मैंने बातें दी हैं तो मैं आपको बता देता हूँ। कक्षा 10वीं के हिंदी कोर्स आ के अंतर्गत जिन पाठ, व्याकरण और लेखन भागों का अध्ययन करना है, यहाँ पर उनकी सूची प्रस्तुत की जा रही है, जिससे आपको पढ़ना पढ़ाना आसान होगा। तो अब हम देख लेते हैं कौन-कौन से पाठ हैं जो आपको पढ़ने रहेंगे। तो इस वर्ष ये पाठ में रहेंगे, कौन-कौन से रहेंगे? क्षितिज भाग 2 में पहला है काव्यखंड में, काव्यखंड में ये, ये रहने वाले हैं। पहला पाठ है सूर के पद, दूसरा पाठ है आपका तुलसीदास राम लक्ष्मण परशुराम संवाद, और फिर आपका तीसरा आ जाएगा जयशंकर प्रसाद की कविता है आत्मकथ, चौथा है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, तो इनकी दो कविताएं हैं, एक कविता है उत्साह और दूसरी है अटनेरी। फिर पाठ है चार, ए, पाँच, तो पांचवें में दिया नागार्जुन इसके कवि हैं और उनकी दो कविताएं भी हैं, यह दंतुरित मुस्कान और दूसरी है फसल कविता। फिर आता है पाठ छः मंगलेश डबराल, कविता का नाम है संगतकार। तो काव्यखंड में हम कुल कितनी कविताएं पढ़ने वाले हैं? छः। अब आता है गद्यखंड, तो इस वर्ष ये पाठ में रहेंगे, कौन कौन से रहेंगे? तो पाठ नंबर 7 स्वयं प्रकाश, जिसके ले और जिसका पाठ का नाम है नेताजी का चश्मा। पाठ 8 रामवृक्ष बेनीपुरी, उनके पाठ का नाम है बाल गोविंद भगत। फिर आता है पाठ 9, पाठ 9 में यशपाल, पाठ का नाम है लखनवी अंदाज। और फिर है आपका पाठ 10 मन्नू भंडारी, इनके पाठ का नाम है एक कहानी यह भी। उसके बाद आता है पाठ 11 यतीन मिश्र, नौबत खाने में इबादत। उसके पश्चात अंत में पाठ 12 भदंत आनंद कौशल्यायन, इनके पाठ का नाम है संस्कृति। तो इस तरह से कक्षा 10वीं में हम क्या करेंगे, छह पाठ गद्य खंड में पढ़ेंगे, छह पाठ काव्य खंड या में पढ़ेंगे। तो इस तरह से टोटल बारह पाठ आपके दिए हैं। ये है मेन पुस्तक। अब हम आते हैं कृतिका भाग दो में। तो इस वर्ष ये पाठ में रहेंगे कौन कौन से रहने वाले हैं? पाठ पहला तो दिया है माता का अंचल, जिसके लेखक हैं शिव पूजन साय, ठीक है। फिर उसके पश्चात आता है पाठ दूसरा, तीसरा, ये दूसरा है पाठ दूसरा साना साना हाथ जोड़ी, जिसके लेखिका हैं मधु कांकरिया। उसके बाद आता है पाठ आपका तीन, मैं क्यों लिखता हूँ, तो इसके लेखक कौन है? अज्ञेय जी। तो इस प्रकार से कृतिका में कुल तीन पाठ पढ़ने होंगे और तीनों से एक एक प्रश्न पूछे जाते हैं। इनमें से कोई दो प्रश्न आपको करने होते हैं। अब आता है आपका व्याकरण। तो इस वर्ष ये भाग रहने वाले कौन कौन सा? पहला दिया है कि रचना के आधार पर वाक, दूसरा है वाच, तीसरा है पद परिचय, चौथा अलंकार। तो अलंकार कौन सा रहेगा? अर्थालंकार। बस यही अलंकार में इस साल परिवर्तन हुआ है। इससे पहले अर्था और शब्दा अलंकार दोनों थे। तो इसमें कौन कौन से कौन से अलंकार जुड़े हैं? इस साल उपमा और रूपक अलंकार जुड़े हैं। उत्प्रेक्षा, अतिशयोक्ति, मानवीकरण अलंकार पहले से हैं। इनमें से हटा कौन है? तो श्लेष अलंकार इस वर्ष हटा दिया गया है, उसके स्थान पर उपमा रूपक अलंकार जोड़ दिए गए। तो ये वाला भाग कैसा महत्वपूर्ण जो इस साल बदला हुआ है कोर्स में, ध्यान रखना। तो इस तरह से कुल कितने अलंकार हो गए? उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, अतिशयोक्ति, मानवीकरण। तो पांच अलंकार हो गए और पांच प्रश्न पूछे जाएंगे और उनमें से चार के उत्तर हमें देने रहते हैं। तो अब आगे लेखनकार में इस वर्ष ये भाग रहेंगे। तो कौन से भाग रहने वाले हैं? पहला दिया अनुच्छेद लेखन, दूसरा आपका दिया पत्र लेखन, तो पत्र लेखन दोनों रहेंगे, औपचारिक और अनौपचारिक। फिर तीसरा है स्ववृत्त लेखन अथवा औपचारिक ईमेल लेखन, तो स्ववृत्त के साथ ये ईमेल लेखन भी है। फिर चौथा है विज्ञापन लेखन अथवा संदेश लेखन। तो इस तरह से इसमें कोई इस साल वर्ष बदलाव नहीं हुआ लेखन कार्य में। अब हटाए गए भाग, तो कौन-कौन से भाग हमारे हटाए गए हुए हैं उनके बारे में अब जान लेते हैं। तो पहला हम आते हैं, ये पाठ 2024-25 के सिलेबस से हटा दिए गए। कौन-कौन से हटाए गए हैं? पहले आते हैं हम क्षितिज के गद्य खंड काव्यांश में, काव्यखंड में, तो पाठ देव, तो इनकी कविता का नाम है सवैया, तो पूरा पाठ हटा दिया गया है। फिर दूसरा है गिरजा कुमार माथुर, छाया मत छूना, ये पूरा पाठ हटा दिया गया है। ऋतुराज की कन्यादान कविता, ये भी पूरा पाठ हटा दिया गया। अब आते गद्यखंड में, तो गद्यखंड में महावीर प्रसाद द्विवेदी स्त्री शिक्षा के विरोधी कुतर्कों का खंडन, ये पाठ पूरा हटा दिया गया है। पाठ सर्वेश्वर दयाल सक्सेना मानवीय करुणा की दिव्य चमक, ये पूरा पाठ हटा दिया गया है। तो इस तरह से जो क्षितिज से ये सारे पाठ हटा दिए गए, इनको हम पढ़ेंगे नहीं और नई पुस्तकों में ये आपको पाठ मिलने वाले भी नहीं हैं, पुरानी पुस्तकों में मिल जाएंगे। फिर कृतिका भाग दो से ये पाठ 2024 के सिलेबस से हटा दिए गए हैं। कौन कौन से हटाए गए हैं? एक तो दिया जार्ज पंचम की नाक, जिसके लेखक हैं कमलेश्वर, ये पूरा पाठ हटा हुआ है। फिर उसके बाद हम पाठ आता है दूसरा, यही ठिया झुलनी हिरानी और रामा शिव प्रसाद मिश्र, ये भी पूरा पाठ हटा हुआ है। तो इस तरह से कृतिका में कुल पांच पाठ हैं, जिनमें से दो पाठ हटा दिए गए, कुल तीन पाठ रहेंगे और उन्हीं तीनों से तीन प्रश्न पूछे जाएंगे, उनमें से सिर्फ दो आपको करने होंगे। अब आता तो इस प्रकार से ये आपका हो गया कि कौन सी पुस्तक चलती है, कौन से पाठ पढ़े जाएंगे, कौन से पाठ हटा दिए गए हैं। तो इस वर्ष पाठ के संबंध में व्याकरण में ही परिवर्तन हुआ है और उधर अपठित गद्यांश में हुआ है, जिसको हम पाठ्यक्रम के अंतर्गत उसमें अंक भार में, यानी जो हम प्रश्न पत्र का आपको बताएंगे फॉर्मेट, उसमें बताएंगे बाकी चीज़ें। तो इसी तरह की जानकारी हमने आप इसी तरह की सिलेबस से संबंधित, पाठ से संबंधित हमने कक्षा नौ की भी बनाई है। अगर उसको आप देखना चाहे तो उसकी लिंक इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। उसके पश्चात इसमें किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो कमेंट करके हमें अवश्य बताइएगा। तो फिर आज के लिए इतना ही। अब हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।